पाकिस्तानी यूटीब चैनल में आज मैं बहुत ही मज़े की रेस्पी लेक्के आई हूँ जो है चिकन फ्राइ सेंडविच तो चलिए यह चिकन फ्राइ सेंडविच बनाना शुरू करते हैं शुरू करने से पहले दौा करते हूं सबके लिए अलापाक सबकी तमाम मुश्क् दो अंडे लिए हाफ टी स्पून मैंने नमक लिए हाफ टी स्पून मैंने पिस्टी वी काली मेर्स लिए वन टेबली स्पून सोया सोस वन टी स्पून सिर्का थ्री टेबली स्पून मायोनीज आप किसी भी ब्रेंट का ले सकते हैं आपको इजीली मिल जाएगा इस तरह के 몇 すごacht Crawley conscious all leseous इसके बार मैंने यह 5 लिया है chicken जिसको मैंने बॉाइल करके ईसके रेशे कर लिये यह द एगे ब्रेट Cru bads इजो इसकी साइटस से कटते हैं ब्रेट को मैं काटों गी ऋर यह ब्रेट जब नहीं लेका आते हैं उसके उपर का हिस्सा और नीचे का जो तैव उसको आप जमा कर लें और ब्रेड क्रॉम्स बना के फ्रीजर में रख लें तो चूले पर एक पैन रखेंगे उसके अंदर ये वन टेबली स्पून ऑईल शामिल कर देंगे और साथ ही चिकन डाल देंगे और चिकन को हरका सब प्राइ करेंगे और अब हम इसके अंदर ये जो मैंने फाफ टी स्पून नमक लिए इसके अंदर मैं इसके अंदर से मैं आदा डाल दूँगी तकरीबन एक चुथाई टी स्पून और एक चुथाई टी स्पून ही मैं पिसी वी काली मिर्च डाल दूँगी और इसको मेक्स करूँगी और काली मिर्च और नमक डाल लेने के बाद इसके अंदर मैं ये वन टेबल स्पून सोया सोस शामिल कर दूँगी और वन टी स्पून सोया सोस और सुरी शिरका कि अच्छे से प्राई हो चुक है और सोया सोस और जो सिर्का में डाला था वह भी ट्राय होगे अब इस चुला बंद कर देंगे उसको साइट पर रख देंगे और अब यह जो हमारे ब्रैट के पीसिस हैं इसके किनारे काट लेंगे साइट से इस तरह से सारे पीसिस के इसी तरह से काट लेंगे यह देखें यह देखें सारे पीसिस के मैंने किनारे काट ली हैं और यह जो किनारे हैं यह जो इसके साइट से इनको जाया मत किजिएगा इनके हम ब्रैट क्रॉम्स बना सकते हैं और आप यह जो हमारा चिकन है इस आप चाहें तो इसके अंदर हरादन्या या फिर कोई वेजटेबल्स भी डाल सकते हैं जैसे गाज और या शुम्ला मिर्च और इसके साथ ही यह मायनीज डाल देंगे और यह मायनीज डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे यह देखें चिकन को मायनीज डाल के मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया अब इसको ब्रेट के पीसे पर लगा लेंगे इस तरह से यह फिला देंगे दो पीसदुशरे में लगा लियाँ अब दूसरा पीस इसके उपर रखके सकोट कर यहीं जो ढला लेंगे इसके उपर जो अंडे की कौटिंग करनी है वो त्यार कर देंगे यह जो दो अंडे लिया थे से और यह जो मैंने एक चुथाइटी स्पूर नमक बचाया यह सकंदर एड़ कर दूंगी और साथ ही पिस्टीवी काली मिर्चे चुथाइटी स्पूर और अंडों को अच्छे से मेक्स करेंगे अंडे को अच्छे से मैंने फेट लिया है फ्लफी होने तक आप यह जो ब्रेट क्राउंस है इसको प्लेट में निकाल देंगे अच्छे से फिला देंगे और यह जो ब्रेट है हमारी इसको अंडे में डिप करेंगे एतियात से अच् ब्रेट क्रम्स लगा लिए और इसको हलोगा यूँ डि निदों के थ armed है दो आई उप्राद से ढूराद कम लगा देंगे और ये देख़्िए आप मालुद्सक्राइफ करेंगे लिखा लिगते किि प्रेस करेंगे अच्छय से निदेख है कि ये देख़ दोनों पीसे में अंडा और bread crumbs लगा लिए और यह बच गये इसको जलजाया नहीं करेंगे इसको भी fry कर लेंगे साथ ही यह देखे चुले पर मैंने पैन रख लिए उसके अंदर मैं ने ओी डाल लिए इनको डीफ्राइब करेंगे तो यह हम इसको लो फ्लेम पर फ्राइब करेंगे ताकि देखें, एक साइट से हलका सा गोल्डन ब्राउन हो गया, अब मैं इसकी साइट चेंज कर दूगी, यह देखें, तो यह देखें, दूसरी साइट से भी ब्राउन हो गया, गोल्डन ब्राउन, अब मैं इसको निकाल दूगी प्लेट में, अच्छे से ओईल जो है, निकाल दे तो यह देखे जी दूसरा सेंड्विच भी हमारा त्यार है इसको भी निकाल लेंगे प्लेट में और अब मैं आपको इसकी फाइनल लुक दिखाती हूं यह देखे जी साथ में जो हमारा अंडा बचा था मैंने सोचा उसको भी फ्राइ कर लूँ कोई भी चीज जाया मत कीजिएगा ब्रेट क्रॉम्स भी मैंने रख लिए समाल यह बहुत मज़ेदार सेंड्विच हमारे त्यार है चिकन सेंड्विच यह साथ में थोड़े से फ्रा